Hello everyone, welcome back. मैं हूं नितिन सोनी और आज की इस क्लास में हम सीखेंगे कि हम portfolio अपना कैसे क्रिएट कर सकते हैं। वैसे तो बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिन पे आप अपना portfolio बना सकते हो, लेकिन पर्सनली मुझे behance बहुत बढ़िया लगती है क्योंकि इसका इंटरफेस बहुत ही सिंपल है और आप behance पर अपना portfolio क्रिएट कर सकते हो। अब तक हमने सारी क्लासेस में सीखा है डिज़ाइन कैसे बनाते हैं, समहाउ सॉफ्टवेयर की नॉलेज भी आपको हो चुकी होगी। अब बात आती है अगर आपको एक जॉब चाहिए तो portfolio बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो आज की क्लास में हम behance पर step by step portfolio create करना सीखेंगे। मैं एक क्लास के बारे में और सोच रहा हूँ, आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि मैं इस क्लास को बनाऊँ या ना बनाऊँ। बेसिकली मैं एक क्लास बनाना चाहता हूँ जिसमें मैं आपको सारे स्टेप्स बताऊंगा कि कैसे आप अपना क्रिएटिव portfolio बनाएं। आज की क्लास में हम behance को एक्सप्लोर करेंगे, लेकिन क्रिएटिव portfolio कैसे बनाएं। अगर आप चाहते हो ये क्लास मैं बनाऊं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। And without any further delay let's get into the classroom. तो यहाँ पर आप मेरी स्क्रीन देख सकते हो और हमें जाना है क्रोम ब्राउज़र पे या किसी भी ब्राउज़र पे जाके आपको behance.net open करना है। और यहाँ पे जब आप इसको ओपन करोगे तो आपको साइन अप करना होगा। यहाँ पे एक चीज़ और देख सकते हो, जैसा कि ये अडोबी का ही प्रोडक्ट है तो आपके पास अगर अडोबी की आईडी है तो उससे भी आप इसको लॉगिन कर सकते हो, अदरवाइज आप अडोबी पे साइन अप करके भी अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी कर रखा है pelfizz डिज़ाइन के नाम से, तो यहाँ पे ऑलरेडी साइंड इन हूँ मैं। तो जब आप साइन इन करते हो तो आपको यहाँ पर दिखता है क्रिएट ए प्रोजेक्ट और इस तरीके का लैंडिंग पेज आपको दिखता है। कुछ डिजाइनर्स का काम आपको यहाँ पे शोकेस होता है। यहाँ से सर्च करके भी आप कुछ चीज़ें देख सकते हो। इसके बाद अगर आपको अपनी प्रोफाइल पे जाना है तो यहाँ पे आप लोगो पर भी क्लिक कर सकते हो, अदरवाइज behance प्रोफाइल पे भी जा सकते हो। मैंने लोगो पे क्लिक किया है अभी, तो मैं अपनी प्रोफाइल पर आ चुका हूँ। यहाँ पे क्या-क्या कर सकते हो आप। सबसे पहले अट्रैक्टिव portfolio बनाने के लिए एक बैनर यहाँ पर होना बहुत ज़रूरी है। बैनर में आपके बारे में हो और कुछ क्रिएटिव इमेजेस वगैरह आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो, यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैंने ड्यूरिंग दी साइन अप यहाँ पर डाली थी और यहाँ पे अब मैं उनको एडिट भी कर सकता हूँ। तो एडिट किस तरीके से होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो एडिट योर प्रोफाइल। तो सबसे पहले हमें यहीं पे जाना है एडिट योर प्रोफाइल पर, और यहाँ पे आप सब चीज़ चेंज कर सकते हो। बेसिक इन्फॉर्मेशन, pelfizz डिज़ाइन, यहाँ पे आपका नाम हो सकता है। अगर आपको अपनी फ़ोटो रिप्लेस करनी है तो यहाँ पे आप फोटो भी डाल सकते हो। ऑक्यूपेशन, अगर आप ui डिज़ाइनर हो, यूज़र एक्सपीरियंस डिज़ाइनर हो, जो भी आपकी डेजिग्नेशन है वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। और भी कुछ बेसिक डिटेल हैं जिनको आप फिल कर सकते हो, जैसे कि अगर आपने कोई अपनी वेबसाइट भी बना रखी है डेडिकेटेड, उसका लिंक भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। इसके बाद अगर आप किसी और प्लेटफॉर्म पे भी एसोसिएटेड हो, जैसे फेसबुक हो गया, ट्विटर हो गया, किसी पे भी, तो आप यहाँ पे अपने यूज़र नेम डाल सकते हो, वो आपका सिंक हो जाएगा behance पर। इसके बाद आप यहाँ पर कुछ अपने बारे में डाल सकते हो, डिस्क्रिप्शन डाल सकते हो, कितना एक्सपीरियंस है कितना नहीं है।
सेक्शंस डिवाइड कर सकते हो। और भी अगर आपको वर्क से रिलेटेड चीज़ें यहाँ पे डालनी है तो आप यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस डिफाइन कर सकते हो। इसके बाद हम जाते हैं बैक टू प्रोफाइल। यहाँ पर आपको दूसरा बटन दिख रहा होगा एडिट अवेलेबिलिटी। एडिट अवेलेबिलिटी से आप क्या कर सकते हो, अगर आप यहाँ पर आके काम ढूंढना चाहते हो, जैसे आपने अपना portfolio डाल दिया, कोई देखता है तो अगर आपको वो हायर करना चाहे तो यहाँ पे आप उसको इंडिकेशन दे सकते हो कि आप फुल टाइम अवेलेबल हो या फ्रीलांसिंग के लिए अवेलेबल हो। तो यहाँ पे मैंने फ्रीलांस पे अपडेट किया है इसको और यहाँ पे अपना बजट डाल देता हूँ मैं कि मिनिमम मैं कितने का प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करता हूँ, ठीक है। और यहाँ से मैं अपनी अवेलेबिलिटी यहाँ पे डिफाइन कर सकता हूँ। तो ये कुछ चीज़ें हैं, यहाँ पे मैं इनको फिल करके डन कर सकता हूँ। इसके बाद यहाँ पे आप देख रहे होंगे कुछ टैब्स हैं, वर्क, जो आपने अभी तक वर्क डाला है, ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पे चीज़ें डाली हैं, कुछ क्रिएटिव स्टाइल में भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। ये एक क्लास मैं और बनाऊंगा जिसमें हम समझेंगे कि कैसे आप क्रिएटिव portfolio अपना बना सकते हो। आज हम सिर्फ ये समझ रहे हैं कि behance पे हम कैसे अपलोड करते हैं, जो बारीकियां हैं वो सारी चीजें हम आज समझेंगे। इसके बाद इसमें लाइव स्ट्रीम का एक टैब है, तो अगर आप कोई लाइव स्ट्रीम करते हो तो यहाँ पे आपकी लाइव स्ट्रीम की डिटेल्स आ जाती हैं। मूड बोर्ड क्या होता है, अगर आपने किसी और की प्रोफाइल देखी है तो वहां पे एक टैग का आइकन आता है, अगर आप टैग कर लोगे, अगर आपको कोई डिजाइन पसंद आता है तो आप उसको टैग कर लोगे, वो आपके मूड बोर्ड में दिखना शुरू हो जाएगा। मूड बोर्ड का मतलब है कि आप अपने पास कुछ स्टोर कर रहे हो अच्छी चीजों को, ठीक है। इसके बाद है एप्रिसिएशंस, क्या एप्रिसिएशंस आपको मिले हैं वो सब चीजों की डिटेल यहाँ पे आती है। इनसाइट सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर आपको सारी चीजें दिख जाती हैं, कितने लोगों ने देखा है, कहाँ पर देखा है, कितने स्टैट्स वगैरह है, पूरा एक कंप्लीट डैशबोर्ड आपको मिलता है विद ग्राफिक्स। तो यहाँ पर आप प्रोजेक्ट वाइज भी चीजें एनालाइज कर सकते हो, कौन सी चीज आपकी ट्रेंड कर रही है, कौन सी नहीं कर रही है, हर चीज की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाती है। इसके बाद है ड्राफ्ट। तो अगर आपने कोई भी प्रोजेक्ट अभी बनाया है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो क्रिएट ए प्रोजेक्ट, ये साइन इन करने के बाद ही आपको दिखेगा, अदरवाइज ड्राफ्ट में जाके भी आपको ये चीज मिलती है। तो ड्राफ्ट क्या होते हैं, अगर आपने कोई चीज पब्लिश नहीं की है तो वो ड्राफ्ट के अंदर आती है, तो इसको भी हम अभी करके देखते हैं। अब हम सबसे पहले एक प्रोजेक्ट बनाते हैं, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके बना लें या फिर यहाँ पर भी। तो अभी के लिए मैं क्रिएट ए प्रोजेक्ट पे क्लिक करता हूँ और क्रिएट ए प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके की स्क्रीन मुझे दिखती है। तो यहाँ पर शुरू में मुझे थोड़ा सा इंट्रो दे दिया, आप क्या क्या चीजें यहाँ पे डाल सकते हो। तो इनिशियल अगर मैं कोई इमेज डालना चाहूँ तो वो भी डाल सकता हूँ, टेक्स्ट डालना चाहूँ वो भी, और फोटो ग्रिड भी डाल सकता हूँ। फोटो ग्रिड का आप यहाँ पर आइकन देख सकते हो, तो छोटी छोटी इमेजेस के थंबनेल डालने तो वो भी आप डाल सकते हो। ये सारी फंक्शनैलिटीज आपको राइट में भी मिलती हैं। तो अभी के लिए अभी हमें क्या करना है, अगर आपने कुछ portfolio देखे हों तो उसमें क्या होता है, कुछ इमेजेस होती हैं, कुछ टेक्स्ट होता है, कुछ वीडियोस होती हैं, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी बना सकते हो। अदरवाइज अभी मैंने क्या किया है, मैंने सारी चीज को यानी पूरी प्रेजेंटेशन मोड मैंने फोटोशॉप पे बना लिया, सिर्फ यहाँ पे मुझे अपलोड करना है। इसका डिसएडवांटेज भी है, वो क्या है वो मैं आपको भी बताता हूँ। तो यहाँ से मैं इसको पहले अपलोड कर लूंगा, जो मैंने अभी एक प्रोजेक्ट बनाया हुआ है, इसकी पूरी प्रेजेंटेशन मैंने फोटोशॉप पे ऑलरेडी बना रखी है। अब ये अपलोड हो रहा है।
और यहाँ पर ये पूरा अपलोड हो चुका है। यहाँ पे देखो आप कंटिन्यू का बटन आ गया, सेव एज ड्राफ्ट, जो हमने ड्राफ्ट का देखा था वहां पर ये पहुंच जाएगा प्रोजेक्ट। अब यहाँ पे आप ये बटन देख सकते हो, तो ये क्या है, बेसिकली ये आपको फुल स्क्रीन और छोटी स्क्रीन का एक ऑप्शन देता है, लेकिन ये तब अवेलेबल होता है जब आपका जो डिजाइन है 1400 पिक्सल में बना हो। तो ये 1400 पे बना है, इसलिए आप इसको इस तरीके से कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एडिट, एडिट में क्या है, रीऑर्डर प्रोजेक्ट, यानी कि अगर आपने दो तीन इमेजेस यहाँ पे डाली हैं तो उनको रीऑर्डर शफलिंग कर सकते हो। ऐड कैप्शन, अगर मैं ऐड कैप्शन करूंगा तो यहाँ पे डाल सकता हूँ ये क्या है क्या नहीं है। अगर सपोज मैंने दो तीन पेज यहाँ पे डाले हैं, home page, about us, work, contact, तो उनको बाइफरकेट कर सकता हूँ, यहाँ पे नाम दे सकता हूँ। सपोज अभी के लिए मैं इसको होम पेज नाम दे देता हूँ। और अगर मुझे इसमें और भी टेक्स्ट लिखना है तो यहाँ से मैं टेक्स्ट वाले पे क्लिक करूंगा तो प्रॉपरली पूरा ब्रीफ मैं दे सकता हूँ कि मैंने क्या-क्या चीजें इसके अंदर की हैं। तो अगर आपने कोई यूजर एक्सपीरियंस का पूरा प्रोजेक्ट देखा हो तो पूरे 5 स्टेप जितने भी यूज किए होते हैं डिजाइनर्स ने, रिसर्च वगैरह, वो सब चीजें इसमें दिखाते हैं। तो यहाँ पर टेक्स्ट वगैरह उन चीजों के लिए काफी आपको यूजफुल रहेगा। तो यहाँ पर हमने ये वाला प्रोजेक्ट डाल दिया है। एडिट में और देखते हैं क्या-क्या चीजें हैं। एडिट कैप्शन, कैप्शन को एडिट करना है। रिप्लेस इमेज, अगर इस इमेज से मुझे किसी और को रिप्लेस करना है। डिलीट मतलब यहाँ से मैं इसको डिलीट कर दूंगा। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ऐड टैग्स। सो टैग्स क्या होते हैं, बेसिकली कोई भी जब सर्च करेगा, सपोज आपने यहाँ पे टैग डाला है Adobe XD design, तो Adobe XD से अगर कोई सर्च करेगा तो आपका लेआउट भी उसमें फॉल करेगा। तो यहाँ पे आपको लिबर्टी मिलती है 10 जो कीवर्ड्स हैं, टैग्स हैं, वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। तो डिजाइन आपका किसी से भी रिलेटेड है, सपोज ये एक एंड्रॉइड मोबाइल ऐप है, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया एंड्रॉइड मोबाइल ऐप। इसके बाद यहाँ पर है ऑल टेक्स्ट। ऑल टेक्स्ट क्या होता है, जब भी आप इमेज पे होवर ले जाते हो तो वो जो भी आप टेक्स्ट यहाँ पे लिखोगे वो दिखेगा। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक्स वाई जी और इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। यहाँ पे आप टेक्स्ट बढ़ा सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो ये हमारा यहाँ पे सेक्शन हमने कंप्लीट कर लिया। ये प्रेजेंटेशन मैं वहां पे बना के लिया है, नहीं तो यहाँ पे भी मैं इसको काम कर सकता था। अब इसका डिसएडवांटेज की अगर मैं बात करूं तो ये पेज बहुत लेंदी है और एक ही इमेज में आया है, और वेब ब्राउजर पे जब भी हम इसको लोड कराएंगे, यानी कि कोई भी इसको खोलेगा तो बहुत स्लोली ये लोड होगा। अगर यही चीज इमेजेस में पब्लिश होके आती, यानी बहुत सारी इमेजेस होती, तो एक टाइम में सारी इमेजेस आपकी लोड हो जाती। तो ये एडवांटेज होता है मल्टीपल इमेज लाने का। लेकिन यहाँ पे हमने एक ही प्रेजेंटेशन बना ली है, इसको भी हम ब्रेक कर सकते हैं। लेकिन एक ऐसी क्लास और मैं लेके आऊंगा जिसमें हम इसको ड्रिल डाउन करके समझेंगे कि हम एक क्रिएटिव प्रेजेंटेशन कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने फोटो ग्रिड तक कंप्लीट कर लिया है। वीडियो एंड ऑडियो क्या होता है, वीडियो और ऑडियो अगर आप डालना चाहते हो, कोई प्रेजेंटेशन आपने बनाई है तो वीडियो अपने यहाँ से लोकल सिस्टम से आप ला के डाल सकते हो। लेकिन इसके बाद आपको मिलता है एम्बेड। तो अगर आपने किसी और प्लेटफॉर्म पे अपनी वीडियो डाली है, सपोज मैं यूट्यूब पे अपनी ही वीडियो ओपन करता हूँ, तो यहाँ पर मैं अपने चैनल पे आ चुका हूँ और अपनी इस वीडियो को ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद यहाँ पे एम्बेड का एक ऑप्शन आएगा, वो देखते हैं कहाँ से हम ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी वीडियो पे आ चुका हूँ और यहाँ से मैं करता हूँ शेयर। शेयर में आप देख सकते हो यहाँ पे एम्बेड का ऑप्शन दिखेगा। एम्बेड वाला कोड आपको कॉपी करना है, ये मैंने कॉपी कर लिया।
और अपने प्रोजेक्ट पे एम्बेड वाले में पेस्ट कर दिया और इसको कर दिया मैंने एम्बेड। तो यहाँ पे मेरी पूरी वीडियो मुझे दिख जाती है। इसको मैं छोटा प्रीव्यू भी कर सकता हूँ सो that मैं अपनी पूरी प्रेजेंटेशन वीडियो मोड पे भी दे पाऊँ। तो ये फ्लेक्सिबिलिटी भी आपको मिलती है। तो ये सारी चीजों को यूज करके आप एक क्रिएटिव से क्रिएटिव portfolio दिखा सकते हो, क्योंकि शोकेस करने के बाद ही आपको एक अच्छी जॉब मिलती है। वर्डिंग से शायद जॉब ना मिले, कुछ भी चीज डिफाइन करने से जॉब ना मिले, बट जो दिखता है वही बिकता है। तो इसलिए आप फोकस करें अपने portfolio पर। इसके बाद है लाइटरूम। सो लाइटरूम एक सॉफ्टवेयर है अडोबी का ही, वहां पे इमेजेस वगैरह आप एडिट कर सकते हो, तो एडिट करके डायरेक्टली आप यहाँ पे भी ला सकते हो। इसके बाद आपको स्टाइलिंग वगैरह अगर डिफाइन करनी है, अभी यहाँ पर व्हाइट कलर है बैकग्राउंड का, तो यहाँ पे सिर्फ आप दो तीन चीजें ही कर सकते हो, जैसे बैकग्राउंड का कलर आप चेंज कर लो और स्पेसिंग बढ़ा सकते हो कंटेंट के बीच की। तो ये दो चीजें आप स्टाइल से कर सकते हो। इसके बाद है सेटिंग। सेटिंग पे मैं जाता हूं। अब यहाँ पे या तो मैं डायरेक्टली पब्लिश कर सकता हूं या फिर सेव एज ड्राफ्ट कर सकता हूं। तो ये दो सीटीए मुझे मिलते हैं। और यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मेरा अट्रैक्शन का पॉइंट है वो है मेरा थंबनेल। तो थंबनेल को भी मुझे यहाँ पर क्रिएटिवली डिजाइन करना है। तो यहाँ से मैं इसको करता हूँ एडिट कवर इमेज और यहाँ पे प्लस पे जाके मैंने जो कस्टम बनाया है थंबनेल वो मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। तो अभी ये लोड हो रहा है, यहाँ पर ये पूरा लोड हो चुका है और आप देख सकते हो उसको आप कट भी कर सकते हो, लेकिन हमने ऑलरेडी साइज में बनाया है, वो साइज भी यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है। जब आप यहाँ पर आओगे तो साइज यहाँ पे आपको पता चल जाएगा। उसके बाद मैंने इसको कर दिया क्रॉप और यहाँ पे हमें प्रोजेक्ट का जो टाइटल है वो देना है। यहाँ पर मैंने दे दिया एक्सक्लूसिव मोबाइल ऐप। सो ये मेरा टाइटल हो गया। यहाँ पे मैं अगेन यहाँ पे टैग्स दे सकता हूँ, मोबाइल ऐप है या क्या है जो भी है, टेन टैग्स मैं यहाँ पर दे सकता हूँ। यूज टूल, किस टूल पे आपने बनाया है, Adobe XD। सो मैंने यहाँ पे Adobe XD select कर दिया। इसके बाद किस कैटेगरी में ये फॉल करता है, तो व्यू ऑल कैटेगरी पे हम देखेंगे ui ux में, और ऐप डिजाइन में हम इसको फॉल करा देंगे। वेब डिजाइन में भी जाके देखते हैं क्या क्या है, एडवर्टाइजिंग है और क्या क्या चीजें हैं, ये मैंने कर दिया यहाँ पर। लेकिन ये हम तीन ही सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने तीन से ज्यादा सेलेक्ट कर लिए इसको, इसलिए इसने मुझे ये मैसेज दिया। मैंने तीन सेलेक्ट कर लिए हैं। यहाँ पे इसमें हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे लास्ट में एक कंसेंट आपको देना है कि this project contains adult only, तो आपकी मर्जी है देना चाहो या ना देना चाहो वो आप दे सक, देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पे कुछ और फीचर्स हैं, add co owners, credit and more. अगर आपने कोई टीम वर्क किया है तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हो। प्रोजेक्ट का पूरा डिस्क्रिप्शन डाल दो, को ऑनर डाल दो, यानी कि सपोज मैंने तीन बंदे इन्वॉल्व करके ये काम किया है तो उन तीनों का behance आईडी या फिर आप नाम यहाँ पर डाल सकते हो। इसके बाद है डिस्प्ले, यानी कि अभी आप इसको किसको दिखाना चाहते हो, प्राइवेट रखना चाहते हो, एवरी वन करना चाहते हो। अभी मैं इसको प्राइवेट करूंगा, सिर्फ मुझे ही दिखे, बाद में मैं इसकी प्राइवेसी या डिस्प्ले चेंज कर सकता हूं। इसके बाद है डिस्कवरेबिलिटी। सो यहाँ पे किस ब्रांड के लिए काम किया है आपने वो ब्रांड वगैरह भी आप दे सकते हो। क्रेडिट, यानी कि क्रेडिट किसको देना चाहते हो, टीम कौन कौन इन्वॉल्व है वो सब यहाँ पर आप डाल सकते हो।
सो ये सारी चीजें हमने अभी डन कर दी है। इसको डन करने के बाद मैं करता हूं पब्लिश, क्योंकि मैंने इसकी विजिबिलिटी जो रखी है वो सिर्फ प्राइवेट रखी है। तो यहाँ पे ये मेरा प्रोजेक्ट पब्लिश हो रहा है अभी और ये पब्लिश हो चुका है। अब देखते हैं कैसा दिखेगा ये। सो यहाँ पे मैं अपने पेज पे आ चुका हूँ और यहाँ पे ये प्राइवेटली मुझे दिख रहा है, ये मैंने पहले भी डाल के देखा हुआ है। तो, तो यहाँ पर मैं अपने पेज पे आ चुका हूँ और यहाँ पे ये मेरा प्रोजेक्ट लिस्ट हो चुका है, लेकिन अभी प्राइवेट शो कर रहा है क्योंकि मैंने इसको प्राइवेट रखा है। अब आपको अगर इसको बनाना है पब्लिक तो यहाँ पे एडिट पे जाएंगे, दोबारा से वही सारी चीजें आपको करनी पड़ेंगी, यानी कि बेसिक सा एक बस सेटिंग चेंज करनी है आपको। सेटिंग चेंज करने के बाद दोबारा यहीं पे जाके आपको डिस्प्ले पे जाके एवरीवन करना होगा, देन आपका ये नॉर्मल हो जाएगा, अपडेट प्रोजेक्ट, दैट्स इट. तो यहाँ पे आपका सक्सेसफुली अपलोड हो चुका है और ये सारी चीजें आप देख सकते हो, कितने लोगों ने देखा है कितनों ने नहीं, ये सारी इंफॉर्मेशन आपको अपने पेज पर मिल जाती है। तो यहाँ पे और भी काफी सारी चीजें हम कर सकते हैं, जैसे कि आपके काफी क्वेश्चंस भी थे कि हम मॉकअप्स वगैरह कैसे बनाएं, क्रिएटिव पोर्टफोलियो कैसे बनाएं। तो आज सिर्फ हमने यही समझा है कि पोर्टफोलियो को behance पर कैसे लेके जाया जा सकता है। लेकिन अगर आप चाहते हो कि मैं ऐसी भी क्लास बनाऊं जिसमें मैं आपको, अ, प्रोजेक्ट के बारे में बताऊं या एक पूरा प्रोसेस बताऊं कि कैसे आप एक क्रिएटिव पोर्टफोलियो बना सकते हो, तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएं सो दैट मैं उस क्लास पर भी काम करूं। सो आज की इस क्लास में सिर्फ इतना ही।
आई बिलीव कि आपको ये क्लास पसंद आई हो और behance पे आप apna portfolio भी अब बना सकते हो। अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को और लाइक करें वीडियोस को। Thank you so much.